नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मानस और मैं आपको पढ़ाऊंगा Physics. दोस्तों आज से क्लास 11 की physics particularly for CBSE curriculum ये स्टार्ट होने वाला है and we'll be starting with units and measurements. एक एक करके सारे वीडियोस, बिल्कुल जिस क्रम में आपका सिलेबस है, सारे वीडियोस को एक एक करके सारे टॉपिक्स पर हम कवर करने वाले हैं। तो बेटा आज स्टार्ट करेंगे हम लोग Units और मेजरमेंट्स। तो जो मूल प्रश्न है कि भाई Units क्या होते हैं, मेजरमेंट्स क्या होते हैं, इस प्रश्न पर आने से पहले हमको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि एक physical quantity क्या होता है। दोस्तों आपके इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ें घट रही हैं। आपके हो सकता है आप सड़क पे हो और आपके सामने एक कार चल रही हो। अगर वो कार चल रही है, हो सकता है उसकी गति बिल्कुल कांस्टेंट हो, हो सकता है उसकी गति में कुछ इजाफा हो रहा हो। तो ये क्या होता है, ये मोशन होता है। और मोशन को समझने के लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि उसकी गति कांस्टेंट है कि उसकी गति में कंटिन्यूअसली इजाफा हो रहा है, उसमें इंक्रीज हो रहा है, वो कहता आता है एक्सेलरेटेड मोशन। इस प्रकार से बहुत सारी physical quantities होती हैं जिनके ज़रिए हम अपने इर्द गिर्द होने वाले फिनोमिनास को, physical एक्टिविटीज़ को समझ पाते हैं। ठीक है, तो इन सब को मेजर करते हैं हम लोग physical quantities के ज़रिए। और physical quantities पे सबसे पहले हम लोग नज़र डालेंगे आज के वीडियो में। तो एक एक करके क्या आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, इन सारे आर्टिकल्स को एक बार मैं टच कर देता हूँ, फिर डिटेल में जाके उनके बारे में हम लोग सीखेंगे। ठीक, इसके बाद हम बात करने वाले हैं measurement क्या होता है। आज के लेक्चर का मेन ऑब्जेक्टिव या फिर एजेंडा ही measurement है। हमको ये पहचानना है कि measurement क्या होता है, और जब हमारे पास कोई measurement सिस्टम्स नहीं थे उसके पहले कैसे मेजरमेंट्स होते थे और उनमें क्या खामियां थी और उनको कैसे पूरा किया गया, पूरा इन the sense उनको कैसे एलिमिनेट किया गया, ये सारी बातें हम लोग करने वाले हैं। measurement क्या होता है, यूनिट क्या होता है, ये सारी चीज़ें बड़ी ही साधारण और सिंप्लीफाइड मैनर में मैं आपको समझाऊंगा। एक बार आप measurement समझ जाएंगे तो measurement के सिस्टम्स कौन होते हैं या कौन कौन से होते हैं, इस पर भी हम लोग थोड़ा प्रकाश डालेंगे। मेरे ख्याल में आपने सुना होगा CGS system, इस शब्द आपने कभी ना कभी तो सुना होगा, 9वीं या 10वीं कक्षा में तो पक्का सुना होगा। FPS system होता है, एक खासकर ब्रिटिश system कहलाता है। एक MKS system भी होता है जो कि काफ़ी कुछ SI system से संबंधित है या उसी का क्लोन हमको दिखाई देता है। इन सारे सिस्टम्स के बारे में पढ़ेंगे और क्यों ये system आजकल प्रचलन में नहीं है और खासकर हमारे देश में तो बिल्कुल भी फॉलो नहीं होता। हमारे देश में SI system follow होता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रभाव ब्रिटिश system का आज भी हमारे देश में है। ऐसा क्यों है, ज़रा सोचिएगा। ठीक है, उत्तर मैं बताऊंगा जब हम लोग उस विषय पे आएंगे। और फाइनली आज का सेशन हम फिनिश करेंगे 7 fundamental quantities या 7 fundamental physical quantities को समझ के। आप मेरे ख्याल में अगर आपने थोड़ा बहुत भी इस चैप्टर के बारे में पढ़ा हुआ है तो आप जानते होंगे कि वो 7 fundamental physical quantities कौन से होते हैं। फॉर एग्जाम्पल लेंथ होता है, मास होता है, टेम्परेचर होता है, टाइम होता है। तो इन सब के बारे में बच्चों हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं अंडरस्टैंडिंग physical quantities, ठीक है। physical quantities क्या होता है, तो पहले मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं और फिर एक डेफिनेशन आपको वहां पे स्क्रीन में दिखाई देगा। देखिए बच्चे, जब भी मैं लैपटॉप में देखूंगा आप वहां पे देखिएगा, ठीक, ओके। physical quantity क्या होता है? तो physical quantities ऐसे क्वांटिटीज होते हैं जिनको कि हम मेजर कर सकते हैं, साथ में वो हमें हेल्प करते हैं कि हम अपने इर्द गिर्द होने वाले physical फिनोमिनास को अच्छे से समझ पाएं और उनके जरिए हम किसी दूसरे को भी एक्सप्लेन कर पाएं। एक बार मैं फिर से बताता हूं, physical फिनोमिनास आपके इर्द गिर्द बहुत सारे हो सकते हैं, उनको समझने के लिए और किसी दूसरे व्यक्ति को समझाने के लिए हम लोग इन physical quantities का उपयोग करते हैं। तो जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कार का, कार का जो एग्जाम्पल था वो किसका एग्जाम्पल है? वो मोशन का एग्जाम्पल है। मोशन के स्टडी में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे मोशन को समझने के लिए हमें उपयोग में लाना पड़ता है वेलोसिटी को, एक्सेलरेशन को, डिस्प्लेसमेंट को। इन सारे physical quantities के जरिए अगर आप जानते हैं इनके बारे में और इनको मेजर करना जानते हैं तो आप मोशन को समझ भी पाएंगे और किसी लेमैन को अगर आपको समझाना हो तो उसको समझा भी पाएंगे किसी दूसरे व्यक्ति को। तो सबसे पहले तो physical quantity को हम परिभाषित कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत सा डेफिनेशन है, the quantities which can be measured and it is with their help all the physical phenomena happening around us could be understood as well as explained to others in a very simplified manner. That, my friend, is a physical quantity. बहुत ही सरल परिभाषा है। physical quantities वो हैं जिनको कि आप मेजर कर सकते हैं, साथ में उनके ज़रिए, उनकी मदद से आप अपने इर्द गिर्द होने वाले वेरियस physical फिनोमिनास को समझ भी सकते हैं और साथ में दूसरों को समझा भी सकते हैं। तो ऐसे क्वांटिटीज़ को हम कहते हैं physical quantities. बेटा जो कुछ भी आपको स्क्रीन में दिखाई देगा, जो कुछ भी मैं यहाँ पे लिखूंगा, कोशिश करिए उसको उसी वक्त आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। बहुत कुछ है पढ़ने को, बहुत कुछ है सीखने को। आपको वीडियो को शायद बीच बीच में पॉज भी करना पड़े तो करो और उसको नोट करो। आप खुद से जब नोट्स बनाएंगे आपको हर चीज़ें, जितनी भी कॉन्सेप्ट्स आप सीखेंगे, सब आपको एक एक करके दिमाग में कॉपी पेस्ट होने लगेगा। और एक हैबिट डालिए कंटिन्यूसली सब्जेक्ट्स को रिवाइज करने का, नहीं तो क्या होगा, आप पढ़ते जाएंगे, जो मेन फाइल है वो एक टेम्परेरी फाइल में बदल जाएगा और वो फाइनली डिलीट हो जाएगा। ठीक है, हमेशा याद रखिए नया पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पुराना रिविजन करना। आप अगर हमेशा निरंतर रिविजन करते रहेंगे, कंसिस्टेंसी को मेंटेन करेंगे, तभी आप हर चीज़ों को अच्छे से परीक्षा में लिख के आ पाएंगे और अपने दोस्तों को भी अच्छे से समझा पाएंगे। ठीक है, तो quantities which can be measured and with its help all various physical phenomena can be explained and understood at the same time, that is a physical quantity. अब जैसे यहाँ पे दो ट्यूबलाइट्स लग रहे हैं, यहाँ से प्रकाश आ रहा है, ये क्या है? प्रकाश की तीव्रता है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, और कुछ नहीं है। ठीक, यहाँ पे ये मैं कुछ लिख रहा हूँ, ये बोर्ड में चिपक जा रहा है, बिल्कुल चिपक रहा है, क्यों? तो यहाँ पे भी कोई एक physical quantity वर्क कर रही है, फ्रिक्शन। ठीक, आप और मैं, ये चश्मा मेरे कान में बिल्कुल टिका हुआ है, यहाँ पे भी एक physical quantity है, कौन सी? फ्रिक्शन। फ्रिक्शन अपने आप में एक फोर्स है, अगर फ्रिक्शन नहीं रहेगा तो आप और मैं सड़क पे चल भी नहीं पाएंगे। तो फ्रिक्शन भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, सब बातों पे चर्चा करेंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई कर लो, क्योंकि बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में मैं आपके सामने Physics को प्रस्तुत करने वाला हूँ। ठीक है, तो ये तो हुई physical quantities की बात। तो जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। Examples are in the form of area, area है, वॉल्यूम है, डेंसिटी है, ये सारे के सारे क्या हैं, अपने आप में एक physical quantities. बेटा अगर थोड़ा सा और डेप्थ में जाते हैं, अगर आप देखें एरिया का जो यूनिट होता है वो होता है मीटर स्क्वायर, बिल्कुल सही। वॉल्यूम का जो बेटा यूनिट होता है वो होता है मीटर क्यूब, और डेंसिटी का जो यूनिट होता है वो होता है केजी प्रति मीटर क्यूब। तो इतना तो मुझे समझ में आ रहा है और आप लोग को भी समझ में आएगा कि एरिया जो है वो अपने आप में एक प्रकार का डिराइव्ड यूनिट ही है, ये कोई बेस यूनिट नहीं है, ये डिराइव्ड यूनिट है। बेस यूनिट क्या है? स्वयं मीटर अपने आप में एक प्रकार का बेस यूनिट है, स्वयं केजी अपने आप में एक प्रकार का बेस यूनिट है, और उसको आगे आने वाले सेशन में आपको बताऊंगा भी बेस यूनिट कौन से होते हैं और 7 बेस यूनिट कौन से होते हैं। साथ में 2 सप्लीमेंट्री बेस यूनिट्स भी हैं जिन पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, वो एंगल से संबंधित है, सब चीज़ देखेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे उदाहरण है आपके सामने, तो बिल्कुल आप इनको जाके पढ़ सकते हैं। एरिया है, वॉल्यूम है, डेंसिटी है, एक्सेलरेशन। अगर आप एक्सेलरेशन की यूनिट की बात करें तो बच्चों एक्सेलरेशन का जो यूनिट होता है वो होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो अगेन यहाँ पे 2 बेस यूनिट्स हैं, एक है मीटर एक है सेकंड। कहने का मतलब ये है हम किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। हमने डिसाइड कर दिया कि कुछ ये साथ होंगे हमारे बेस यूनिट्स, उनको अलग अलग प्रकार से कंबाइन करके हम बना रहे हैं अलग अलग physical quantities. तो अगर आप मेरे से पूछें कि सर हमारे धरती में कितने physical यूनिट्स हैं या फिर 11वीं कक्षा में कितने physical यूनिट्स हैं, तो मेरा उत्तर होगा लगभग 100 से 150 या 200। इतने physical quantities से आपका आमना सामना होने वाला है। इतने सारे physical quantities के ज़रिए आप Physics को समझने वाले हैं, सीखने वाले हैं, क्वालिटेटिवली और क्वांटिटेटिवली दोनों तरीकों से उसका असेसमेंट करने वाले हैं। आप सीख लेंगे तो आपकी 11वीं कक्षा की Physics सफल हो जाएगी। और बिल्कुल इतनी ही संख्या 150 से 200 की संख्या लगभग 12वीं में भी होगी, अलग अलग विभिन्न प्रकार के physical quantities जो आप लोग देखने वाले हैं। तो आप पूछ सकते हैं कि इनकी संख्या असल में कितनी होती है, तो बेटा इसका कोई उत्तर नहीं है मेरे पास। जैसे जैसे विज्ञान आगे बढ़ रहा है, physical quantities भी नए नए आ रहे हैं, रिसर्च हो रहा है, अलग अलग physical quantities इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। किस लिए? बस अपने इर्द गिर्द के वातावरण को समझने के लिए।
ठीक है, तो जैसे समय कभी नहीं रुकता है, Physics का एवोल्यूशन जो है, Physics का डेवलपमेंट जो है, वो भी कभी नहीं रुकेगा। अच्छा, एक और चीज़ मुझे आपको बतानी थी, जो पहला चैप्टर है आपका physical वर्ल्ड, यार वो उसको मैं यहाँ पे कवर नहीं करने वाला हूँ। आप अपनी एनसीईआरटी की पुस्तक से उसको बस एक बार रीड करना है आपको, बस एक बार रीड कर लिए। वो बेसिकली आपके ही लिए है कि आप Physics के जो सब्जेक्ट है उसको अप्रिशिएट कर पाएँ, उसकी खूबसूरती को, और साथ में आपको एक अच्छा मोटिवेशन मिले कि हम क्यों Physics पढ़ते हैं। और लगभग पिछले 200 साल का इतिहास जो है Physics का, और बहुत सारे साइंटिस्ट ने जो खोज किए हैं, डिस्कवरी किया है, उन सब के बारे में उस पर्टिकुलर चैप्टर में बहुत ही ब्रीफ सेंस में चर्चा हुई है। तो मेरा आप सभी से सुझाव रहेगा, समय निकालिए, समय तो आपके पास होना चाहिए, एनसीईआरटी की पुस्तक भी होनी चाहिए। अगर पुस्तक नहीं है तो प्ले स्टोर से कोई भी एनसीईआरटी का एक ऐप जो है आप इंस्टॉल कर लीजिए और बस एक बार रीड कर लीजिए, आपका फायदा ही होना है, नुकसान नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो चलिए और आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, ये दो प्रश्न ले लेते हैं, एक क्यों दो ले लेते हैं। क्या फीवर एक physical quantity है? बताइए जरा, सोचिए, 10 सेकंड सोच लीजिए। फीवर, बुखार, जैसे Physics से कई लोगों को बुखार आता है, क्या फीवर एक physical quantity है? तो बच्चों उसका आंसर है, फीवर जो है एक physical quantity बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि physical quantity तो वो होती है जिसको कि हम मेजर कर सकते हैं। फीवर को हम मेजर नहीं करते, हम फीवर के द्वारा बढ़े हुए तापमान को मेजर करते हैं। तो अगर आपसे मैं दूसरा प्रश्न पूछूं, क्या टेम्परेचर एक physical quantity है, तो आपका उत्तर होना चाहिए जी हाँ, टेम्परेचर अपने आप में एक physical quantity है। तो फीवर जब भी आपको आता है तो आपका तापमान जो है शरीर का, वह पता लगाया जाता है एक यंत्र से जिसका कि नाम होता है थर्मोमीटर। ठीक है, तो क्लासिकल थर्मोमीटर तो मुझे लगता है आप सभी ने देखा होगा, मर्क्यूरी रहता है अंदर, एक ग्लास का ट्यूब रहता है, बहुत ही कैपिलरी जैसा रहता है, उसका कैपिलरी एक्शन से वो थर्मोमीटर में जो मर्क्यूरी का लिक्विड रहता है ना, वो राइज करता है। थोड़ा सा भी टेम्परेचर में बदलाव आता है तो उसमें आपको कुछ ना कुछ राइस मिलता है। तो कैपिलरिटी भी अपने आप में एक प्रकार का physical quantity है। तो कैपिलरिटी एक्शन भी बहुत खूबसूरत है, ये आप सब पढ़ेंगे फ्लूइड मैकेनिक्स में। तो Physics अपने आप में बहुत खूबसूरत है, निर्भर ये करता है कि उसको कैसे आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है। Physics कोई मैजिक से कम नहीं है, बहुत ही खूबसूरत विषय है, मतलब आपको अचंभित कर देगा, आपको शॉक कर देगा कि क्या हो रहा है आपके इर्द गिर्द। ठीक है, तो हैप्पीनेस, खुशी, क्या मैं अभी आपको पढ़ाते हुए खुश नजर आ रहा हूं? ठीक है, तो कोई कहेगा सर आप तो कुछ ज्यादा ही खुश नजर आ रहे हैं, कोई कहेगा हाँ सर आप खुश नजर आ रहे हैं। क्या इसको माप कर सकते हैं आप, इसका measurement कर सकते हैं? No, that can not be done. तो आप इसका क्वालिटेटिव एनालिसिस कर रहे हैं, ना कि क्वांटिटेटिव। आप हैप्पीनेस को एक संख्या के साथ जोड़ नहीं सकते, ठीक है। तो ये physical quantity नहीं है। physical quantity सिर्फ वही होगी जिसको आप एक पर्टिकुलर संख्या या नंबर असाइन कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर सकते हैं तो वो physical quantity के कैटेगरी में बिल्कुल नहीं आएगा। आखिरी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो है कि भाई क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस क्या होता है। यार इसको समझने के लिए ना <clears throat> क्या करें बच्चों, इसको देखिए। तो ये तो स्टील का है और ये पेन है, व्हाइट बोर्ड मार्कर है। सारी सी बात है, अगर मैं आपसे पूछूं यार इसमें से कौन सा भारी है, तो आपका उत्तर ये होगा देखने से भी, और इसको अगर आपको मैं हाथ में दे दूं तो यार ये ज़्यादा भारी लग रहा है। इसको कहते हैं क्वालिटेटिव एनालिसिस। मतलब ऑब्जेक्ट्स को आप पकड़ करके उसको पसंद करके हल्का सा आप क्वालिटेटिवली तो बोल सकते हैं यार इसके कंपैरिजन में ये ज़्यादा भारी है, लेकिन मैं यहाँ पे कोई संख्या असाइन नहीं कर सकता। तो जब तक मैं कोई संख्या असाइन नहीं कर सकता मेरे लिए समस्या है। बात समझ में आ रही है? तो इसको कहते हैं, जब कभी भी किसी physical quantity को मैं संख्या देता हूं तो वह असल मायने में एक physical quantity बनती है। सिर्फ क्वालिटेटिवली एनालाइज करने से काम नहीं चलता, आपको उसको एक संख्या भी देना पड़ेगा, उसको कहते हैं हम लोग क्वांटिटेटिव एनालिसिस। ठीक है, ओके। तो ये तो हुई बात physical क्वांटिटीज की। अब सेशन को आगे बढ़ाते हैं। अब जो मूल प्रश्न है कि भाई measurement क्या होता है, उस विषय में बेटा थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। What is measurement, बहुत ही खूबसूरत सा कॉन्सेप्ट है। तो कोई अगर आपसे पूछता है कि भाई measurement होता क्या है, तो आप सीधा बोलिए comparison with a reference standard. ये पहला पॉइंट है, comparison with a reference standard is measurement. एक प्रक्रिया है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, किसी रेफरेंस स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमें तो मतलब समझना है, कैसे समझेंगे? तो बच्चों एक काम करते हैं, मान लीजिए हम 1000 साल पीछे चले जाते हैं, हमारे पास कोई भी रेफरेंस स्टैंडर्ड नहीं है, ठीक है। हमारे पास क्या है, हमारे पास सिर्फ कॉमन सेंस है, ठीक। बस कॉमन सेंस के जरिए आप अपने लिए चीज़ों को आसान बना सकते हैं। और अगर रेफरेंस स्टैंडर्ड नहीं रहेगा तो लोगों को व्यापार करने में भी बहुत समस्या आएगी, ट्रेड करने में भी समस्या आएगी। तो एक रेफरेंस स्टैंडर्ड होना जरूरी है। तो कंपैरिजन विद रेफरेंस स्टैंडर्ड का मूल मतलब क्या है, उसका कोर क्या है, मैं उसको आपको समझाने का प्रयास करता हूं। मान लीजिए आपको ये बोर्ड के हाइट को मेजर करना है तो आपको कुछ ना कुछ तो रेफरेंस स्टैंडर्ड मानना पड़ेगा। जैसे आज के समय पे हम लोग क्या करते हैं, स्केल को रेफरेंस स्टैंडर्ड मान लेते हैं। तो ये जो स्केल है ये 1 से 30, ये 30 सेंटीमीटर का है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, अगर मेरे को इसका हाइट नापना है मैं बस इसको लगाते जाऊंगा, ये ऐसा करके 30 और 30 60 हो गया, या 3 स्केल मैं बोलूंगा, 3 स्केल और आधा स्केल, तो मैं बोलूंगा 3.5 स्केल है, और एक स्केल में कितना होता है, 30 सेंटीमीटर होते हैं। तो मैं उसका माप जो है, उसका measurement बहुत ही आसानी से पूरा कर लूंगा। लेकिन मान लीजिए हम 1000 साल पीछे हैं और हमारे पास कोई भी रेफरेंस स्टैंडर्ड नहीं है, ऐसी परिस्थिति में आपको अपना विवेक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। विवेक मतलब कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना पड़ेगा। वो कॉमन सेंस ये कहता है कि आप किसी भी वस्तु को एक रेफरेंस स्टैंडर्ड मान लीजिए। जैसे मैंने मान लिया इस डस्टर को एक रेफरेंस स्टैंडर्ड, अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। मैंने मान लिया रेफरेंस स्टैंडर्ड किसको, एक डस्टर को। अब देखिए इस डस्टर के जरिए हम लोग कैसे इस बोर्ड के हाइट को बड़ी सरलता से माप कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों, मैं आपको करके दिखाता हूं। तो यहां से यहां तक ये हो गया 1 डस्टर, 2 डस्टर, 3, 4, 5, 6। तो लगभग ये जो हम लोगों ने हाइट निकाला है, बोर्ड का जो हाइट निकाला है बच्चों, ये हाइट जो निकल के आया है ये है 7 डस्टर। तो इसमें जो 7 है, आपको एक अलग पेन यूज करते हैं यार, थोड़ा सा चीजों को स्पाइस अप करते हैं। 7 जो है वो एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, और ये जो है 7, this is nothing but the numerical value. और जो डस्टर लिखा हुआ है बच्चों, ये क्या है, यही असल मायनों में है यूनिट, जिसको कि हम लोगों ने शुरुआत में किसका नाम दिया था, रेफरेंस स्टैंडर्ड का। तो इस प्रकार से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को बोल दीजिए कि भाई ये जो है वो इतना है, और अगर मैंने यूनिट असाइन कर दिया, क्या मैंने बोल दिया कि ये कितने के बराबर है, ये एक डस्टर है। अब मैं पता लगा सकता हूं कि भाई ये जो हाइट है कितने के बराबर है, ये 7 डस्टर्स के बराबर है। बात समझ में आया? इस प्रकार से आप काम कर सकते हैं और कॉमन सेंस से आप एक रेफरेंस स्टैंडर्ड या फिर यूनिट को सेटअप कर सकते हैं। ठीक। अब एक और चीज मैं बता देता हूं आपको, वेल उसका समय तो आगे है। जैसे हम लेंथ को मेजर करते हैं या फिर चलिए मास को मेजर करते हैं, तो मास का जो बेस यूनिट होता है बच्चों, मास का जो बेस यूनिट होता है वो होता है किलो, 1 kg। ठीक है। अब ये जो बेस यूनिट है ये कहां से आया? तो फ्रांस में Bureau of standards and measures है, एक सिटी है फ्रांस के बाहर आउटस्कर्ट्स में सर्व्स करके, वहां पे भी है bureau of weights and measures. वहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा गया है, ये एक बेसिकली एक अलॉय है, एक सिलेंडर है आप मान लीजिए। तो ये वाली जो लंबाई है और ये वाली लंबाई, ये दोनों को दोनों सेम है। इस पर डीप में भी चर्चा करेंगे, बिल्कुल चिंता मत करिए आप, अभी के लिए इतना याद रखिए। और इसका जो अलॉय, ये जिस अलॉय का बना है, ये बना है प्लैटिनम इरिडियम का, ठीक है। अभी ज़्यादा सोचिए मत, पता नहीं आप लोगों ने इरिडियम के बारे में सुना भी है कि नहीं, तो बिल्कुल चिंता मत करिए। तो फ्रांस में क्या किया गया, एक अलॉय सिलेक्ट किया गया, ठीक है, और उसके जरिए एक सिलेंडर बनाया गया और बोल दिया गया कि ये जो सिलेंडर है ये कितने के बराबर है, 1 किलो के बराबर है। बहुत बढ़िया। तो ये क्या बन गया, आपका रेफरेंस स्टैंडर्ड बन गया। तो ये है किलो का इतिहास, ऐसा आप कह सकते हैं। तो अगर आपको किसी भी चीज़ को मेजर करना है तो मेजर करना बड़ा ही आसान है। आप ये वेइंग मशीन जो होता है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को रखें, जो भी ऑब्जेक्ट रखे हैं, ठीक है, और यहाँ पे आप क्या रखेंगे, प्लेटिनम इरिडियम का सिलेंडर को रखेंगे या फिर रखते जाएंगे जब तक कि ये बैलेंस ना हो जाए। तो एक बेसिक लेवल पे आप इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं। तो कंपैरिजन विद रेफरेंस स्टैंडर्ड ही measurement कहलाता है। और दो चीज़ों का याद रखें, कोई भी measurement दो चीज़ों से मिलके बनता है, एक तो होता है न्यूमेरिकल वैल्यू और दूसरा होता है उसका यूनिट। ये है यूनिट और ये है उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू बच्चों, ठीक है। अब सेशन को और आगे बढ़ाते हैं। कौन डिसाइड करता है, तो इसका उत्तर मैंने अभी आपको दे दिया है। ये रेफरेंस स्टैंडर्ड्स डिसाइड करने वाले जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो इंस्टीट्यूशन है, उसका नाम है, थोड़ा सा मिटाते हैं यार क्योंकि उधर तो लिख नहीं सकते, उधर तो चल रहा है प्रेजेंटेशन, इस तरफ ही है लिखने का। उस जगह का नाम है या फिर उस संस्था का नाम है bureau of standards and measures. एक बार मैं आपको लिख के दिखा देता हूं, bureau of standards and measures. तो बच्चों ये जो संस्था है ये फ्रांस में है और यहाँ पे डिसाइड किया जाता है कि 1 किलो वाकई में कितना है, 1 मीटर वाकई में कितना है, 1 सेकंड कितना होता है। और सेकंड का तो अलग ही कहानी है, एटॉमिक क्लॉक्स की कहानी है, उस पर भी थोड़ी देर में आएंगे। बिल्कुल चिंतित ना हो आप, Physics का मजा लें और जो इतिहास रखा है Physics का उसको थोड़ा थोड़ा करके मैं आपको परोसते जाता हूँ, ठीक है। तो रेफरेंस स्टैंडर्ड डिसाइड करने वाली संस्था का नाम है bureau of standards and measures, ठीक है। और एक जनरल कॉन्फ्रेंस भी हुआ था सन 1971 में, आपको आगे मैं बताऊंगा, उस पर भी थोड़ा चर्चा करेंगे।
कैरेक्टरिस्टिक्स, बहुत अच्छा प्रश्न है। कैसे डिसाइड किया उन्होंने कि भाई प्लैटिनम इरिडियम को ही हम लोग, प्लैटिनम इरिडियम वाले मेटल को ही या अलॉय को ही हम लोग सिलेक्ट करेंगे एक रेफरेंस स्टैंडर्ड बनाने के लिए। तो देखिए कुछ मूल प्रश्न है, उसका उत्तर ये है भाई रेफरेंस स्टैंडर्ड डिसाइड करने के लिए तीन क्वालिटीज या तीन कैरेक्टरिस्टिक्स उसमें होनी चाहिए। वो कौन कौन से हैं मैं आपको यहाँ पे लिख के बता देता हूँ। रेफरेंस स्टैंडर्ड की सबसे पहली क्वालिटी जो उसमें होनी चाहिए कि वो ईजिली अवेलेबल होना चाहिए, बहुत जरूरी है। दूसरा, ग्लोबली एक्सेप्टेड, पूरे विश्व में उसको एक्सेप्ट किया जाना चाहिए। जो भी रेफरेंस स्टैंडर्ड आप बनाएंगे वो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड होना चाहिए। जैसे मीटर है तो वो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है, केजी है वो भी इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है। जैसे आप कभी ब्रिटेन गए और या फिर कभी भी किसी इंग्लिश ऑथर की पुस्तक पढ़िएगा, खासकर जो कि यूके का ऑथर हो, वो लोग आज भी ब्रिटिश system से बाहर नहीं आ पाए हैं। वो आज भी फुट पाउंड में ही चल रहे हैं, ठीक है। पाउंड तो वैसे उनकी करेंसी भी है, खैर उसके बारे में बात नहीं करेंगे। फुट पाउंड मतलब एज मास की मैं बात कर रहा हूँ, उस चीज़ से वो लोग अभी भी बाहर नहीं आ पाए हैं। और पूरे दुनिया में इंटरनेशनल system को एक्सेप्ट कर लिया गया है, मीटर को, सेकंड को, केजी को, ठीक है। तो पहला तो वो इजीली अवेलेबल होना चाहिए, पहली क्वालिटी। दूसरी क्वालिटी कि वो ग्लोबली एक्सेप्टेड हो। और एक और तीसरा क्वालिटी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी है जो मैं आखिरी में लिख रहा हूं, ये है इनवेरिएबिलिटी। बीली क्या लिख दिया मैंने, इनवेरिएबिलिटी। इसका साफ साफ मतलब ये है, समय के साथ साथ उसके स्वभाव में, उसके प्रॉपर्टीज में कोई भी बदलाव नहीं आना चाहिए। The properties of the material selected should not change with time. समय तो आगे बढ़ेगा, वो तो कभी पीछे जाएगा नहीं। समय के साथ साथ उसके बिहेवियर में, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर में कोई भी बदलाव नहीं आना चाहिए। तो जो भी मटेरियल आप सिलेक्ट करेंगे रेफरेंस स्टैंडर्ड बनाने के लिए, तो इन तीन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। अगर तीनों टिक लगते हैं तो भाई आगे बढ़िए और उस मटेरियल के जरिए आप रेफरेंस स्टैंडर्ड बना सकते हैं, ठीक है। मैग्नीट्यूड के बारे में बात करते हैं। तो कुछ हद तक आपको मैग्नीट्यूड तो समझ में आ चुका है। मैग्नीट्यूड दो चीज़ों से मिलके बना है बच्चों, वो कौन कौन से हैं? एक तो है न्यूमेरिकल वैल्यू, दूसरा होता है क्या, यूनिट। तो थोड़ा सा मैथमेटिक्स लेके आते हैं ना यहाँ पे। देखिए ये सब आप लोग नोट करते रहिए भाई, बहुत काम की चीजें हैं। मैग्नीट्यूड पे आते हैं, ठीक है जी, आते हैं। तो बच्चों मैग्नीट्यूड में आप लोग याद रखिएगा, कभी भी मैग्नीट्यूड की बात करेंगे, किसी भी physical quantity के मैग्नीट्यूड की बात करेंगे, तो मैग्नीट्यूड दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक तो बना होता है वो न्यूमेरिकल वैल्यू से, दूसरा यूनिट से। ये दोनों बातें जो हैं, ये दोनों एस्पेक्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। न्यूमेरिकल वैल्यू को आप मान लीजिए n, magnitude को मान लीजिए आप m, तो m बराबर आप लिख सकते हैं क्या, m बराबर n into P। जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल आपके सामने रखता हूं, मैं यहां पे लिखता हूं 100 सेंटीमीटर, मैंने कुछ measurement किया तो मुझे उसका मैग्नीट्यूड कितना मिला, इतना मिला 100 सेंटीमीटर। तो उसमें ये जो 100 है वो उसका न्यूमेरिकल वैल्यू है, P जो है उसका यूनिट है। अच्छा, कुछ और करते हैं, ठीक है। तो बच्चों मैं यहाँ पे लिखता हूँ 100 सेंटीमीटर मैंने यहाँ पे लिखा है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए फिर से करते हैं इसको, 1 मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर। कोई नई चीज़ नहीं है, तो कन्वर्जन आप जानते हैं। 1 किलोमीटर बराबर क्या होता है, 1000 मीटर होता है, तो वो भी लिखते हैं। चलो ये क्यों बता रहा हूँ, थोड़ी देर में इसका उत्तर आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। देखिए 1 किलोमीटर बराबर होता है 1000 मीटर के। तो बच्चों अगर मैं आपसे पूछूं कि किलोमीटर और मीटर में बड़ी यूनिट कौन सी है, ठीक है, लार्जर यूनिट कौन सी है, तो लार्जर यूनिट जो है वो किलोमीटर है और इसके कंपैरिजन में मीटर जो है वो स्मॉलर यूनिट है। बिल्कुल सही है, ठीक है, ये तो आप जानते ही हैं, किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, ना कि मीटर में किलोमीटर, ठीक है। उसी प्रकार से अगर मैं आपसे प्रश्न करूं कि बच्चों ये बताएं कि मीटर जो है वो लार्जर है कि सेंटीमीटर लार्जर है, तो जानता हूं मैं आपको उत्तर होगा कि मीटर जो है सर वो लार्जर यूनिट है और सेंटीमीटर जो है वो स्मॉलर यूनिट है। बहुत सही। लेकिन इसकी डाइवर्सिटी अगर आप देखें, यहाँ पे अगर लार्जर यूनिट है तो ये जो संख्या हमको मिली है, संख्याओं का अगर आप कंपैरिजन करें, तुलना करें, तो स्मॉलर यूनिट के साथ हमको जो संख्या मिली है वो लार्जर नंबर है और यहाँ पे जो संख्या है वो स्मॉलर है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी बच्चों अगर आप देखें, 1 जो है एक छोटी संख्या है, स्मॉलर नंबर, और जो 100 है वो बड़ी संख्या है, लार्जर नंबर। तो ये डाइवर्सिटी है। इन दोनों को अगर हमको क्लब करना हो तो आप ये कह सकते हैं कि अगर आपके पास LHS और RHS में भाई measurement तो उतना ही है, ये मीटर में है और ये सेंटीमीटर में है, लेकिन अगर आप देखेंगे यूनिट लार्जर होता है, अगर यूनिट लार्जर होता है तो न्यूमेरिकल वैल्यू छोटी होती है, यूनिट लार्जर है तो न्यूमेरिकल वैल्यू छोटी होगी, और अगर यूनिट छोटा है तो न्यूमेरिकल वैल्यू बड़ा रहेगा। कोई भी measurement आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें जो है बिल्कुल निसंदेह लागू होंगी, ठीक है। तो एक फाइनल कंक्लूजन बच्चों इससे हम ये बना सकते हैं कि larger the unit Smaller is the numerical value, smaller is its numerical value. ठीक है, बहुत ही fundamental चीज़ें हैं और आपको ये सब समझना चाहिए, आपको ये सब चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। और आगे आने वाले लेक्चर में बच्चों हम पढ़ने वाले हैं डायमेंशनल एनालिसिस। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय है और जो न्यूमेरिकल्स हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर में, ये चैप्टर 2 है बेसिकली, डायमेंशनल एनालिसिस के जो न्यूमेरिकल्स हैं उनको समझने के लिए आपको ये वाला कॉन्सेप्ट जो है बिल्कुल समझना होगा, m is equal to NP का। ठीक है, हो सकता है जैसे यहाँ पे देखिए आप, यूनिट छोटा है, ठीक, यूनिट बड़ा है, यहाँ पे लार्जर यूनिट है, न्यूमेरिकल वैल्यू छोटा है, लेकिन ये दोनों के दोनों इक्वल है, तो उस हिसाब से आप लिख सकते हैं N1P1 is equal to N2P2। ये सब मैं अच्छे से डेप्थ में एग्जाम्पल्स के जरिए आपको समझाऊंगा आने वाले लेक्चर्स में, बिल्कुल चिंतित ना हो, एक एक चीज़ को बड़ी सरलता से बहुत ही सिंप्लीफाइड मैनर में सबके सामने, आप सबके सामने मैं प्रस्तुत करूंगा, बिल्कुल चिंता ना करें। ठीक है, तो ये सब तो कहानी थी measurement की। और बच्चों अब सेशन को फिर से आगे बढ़ाते हैं, अब देखते हैं measurement के सिस्टम्स क्या थे और अब क्या फॉलो होता है, कब से फॉलो होने लगा, क्यों फॉलो होने लगा, सारे उत्तर अब आपको इस आर्टिकल में मैं आपके सामने रखूंगा। ठीक है, तो पहला काम इसको रब करें और थोड़ा सा रुकते हैं, मैं जरा चेक करता हूं वीडियो अभी भी रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं। तो बच्चों system ऑफ measurement इसको समझते हैं एक टाइमलाइन के जरिए। देखिए एक टाइमलाइन मैं बनाता हूं आपके सामने, और इस टाइमलाइन में कहीं ना कहीं एक वर्ष आएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ष है वो वर्ष है सन 1971। ठीक है, इसके पहले क्या फॉलो होता था और इसके होने के बाद, इस वर्ष के बाद या इस वर्ष से क्या फॉलो होने लगा, उन दोनों पे चर्चा करेंगे। तो बिफोर 97 क्या फॉलो होता था, सबसे पहले तो इस बारे में चर्चा करते हैं। बिफोर 1971, तो बेटा इसके पहले तीन सिस्टम्स थे, सबके पहले नाम लिख लेते हैं। ये जो था CGS system, तो मेरे ख्याल में आप समझ गए होंगे, पूरा लिख देते हैं यार, सम्मान दे देते हैं, चलो पूरा CGS system. CGS system में इसको बच्चों एक और नाम दिया गया है गॉसियन system. पूरा नहीं लिखेंगे, सिर्फ गॉसियन लिख के मैं छोड़ देता हूं। CGS system जो है उसको गॉसियन system भी कहा जाता है। ठीक है, अच्छा, तो इस system में कौन से थे बेस Units जो थे वो कौन से थे? वो थे सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड। एक तो ये था 71 के पहले ये भी एक system था, 71 के पहले एक और system था, अब उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। वो था MKS system, ठीक है। तो बच्चों यहां तक ये MKS system का प्रश्न है। ये है मीटर, केजी और सेकंड, ठीक। और ये जो MKS system है ये भी फ्रांस का ही then है, आप कह सकते हैं। तो इसके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। MKS system जो है ये भी फ्रेंच system में आता है और इसके बारे में अभी लिख देता हूं। ये है मीटर, केजी और सेकंड। और जो तीसरा system है वो है अंग्रेजों की देन, उसके बारे में भी देखते हैं। अंग्रेजों ने काफ़ी साल राज किया है, राज किया है क्या, हमारे देश को पूरा बर्बाद किया है। क्या system है उनका, FPS system. तो बच्चों इसका मतलब होता है फीट्स या फुट, पाउंड और सेकंड। तो ये तीनों के तीनों system जो है वो काफ़ी प्रचलन में थे 71 के पहले, जो भी देश है उनका यूज़ करते थे, ठीक है। तो ये जो दोनों के दोनों system है बच्चों, ये दोनों system ये डिज़ाइन किया था फ्रेंच ने, फ्रांसीसियों ने, आप ऐसा कह सकते हैं। और ये जो system था ये है अंग्रेज़ों की देन, ये ब्रिटिश system भी कहते हैं, कई लोग इसको ब्रिटिश system भी कहते हैं, सेंटीमीटर नहीं फुट पाउंड सेकंड को ब्रिटिश system. तो इतना इतिहास तो आप सबने पढ़ा हुआ है कि हमारे देश में लगभग 200 साल अंग्रेज़ों ने राज किया है, काफ़ी समय तक ब्रिटिश राज था। उस समय भी ये फुट पाउंड सेकंड होता था। आज भी हमारे देश में आप जानते भी नहीं होंगे, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि हम लोग आज भी लेंथ को फुट में ही दूसरों को बताते हैं। कहने का मतलब ये है, अगर आपसे कोई पूछे कि आपकी हाइट कितनी है तो आप उसको सेंटीमीटर्स में नहीं बताएंगे। आप अगर फ्रांस जाएंगे तो वहाँ पे हाइट अगर आप किसी से पूछें तो वो बताएगा आपको सेंटीमीटर्स में, लेकिन आप भारत में यदि किसी से पूछेंगे या अंग्रेज़ों ने जहाँ पर भी शासन किया है उनसे पूछेंगे कि भाई आपकी हाइट कितनी है, तो वो बंदा जो है उसका उत्तर सिर्फ फीट और इंचेस में ही बताएगा। क्यों? क्योंकि ये ब्रिटिश इन्फ्लुएंस है, इतने साल राज किया है अंग्रेज़ों ने, इन गोरों ने, इसीलिए कहीं ना कहीं उसका प्रभाव आज भी भारत में है, ठीक है। तो इससे कुछ का कोई नुकसान नहीं होने वाला है, बस मैं आपके सामने बातों को रख रहा हूँ क्यों हम लोग आज भी फीट और सेकंड, फीट या और इंचेस को ही यूज़ करते आ रहे हैं। तो बिल्कुल चिंता मत करिए, ये तीन system थे जो आपको जानने हैं। कब फॉलो होते थे? ये 71 से पहले फॉलो होते थे। अब 71 के बाद क्या हुआ? सन 1971 में एक कॉन्फ्रेंस हुई। तो बच्चों उस कॉन्फ्रेंस का नाम था जनरल, पहले तो मैं लिख देता हूं इसको, general conference on weights and measures, ये कॉन्फ्रेंस हुई और सारे बड़े बड़े देशों से ग्लोबली साइंटिस्ट बुलाए गए, ठीक है, सबने पार्टिसिपेट किया और सबने मिलकर डिसाइड किया कि भाई यहां से हम लोग, क्योंकि देशों के बीच में ट्रेडिंग होता था, व्यापार होता था, अब अगर मैं भारत से 30 किलो भेजता हूं तो वो इंग्लैंड में भी 30 किलो रहना चाहिए या यूएस में भी 30 किलो रहना चाहिए, तो कोई वेरिएंस ना आ जाए, उस बात को, उस प्रॉब्लम को एड्रेस करने के लिए सारे देश इकट्ठा हुए। कहाँ पे? फ्रांस में। ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ पता नहीं, फ्रांस में इतनी सारी चीज़ें क्यों हुई इसका मेरे पास कोई उत्तर नहीं है। मेन संस्था जो है वेट्स और मेजर का या स्टैंडर्ड्स एंड मेजर्स का, वो भी फ्रांस में है और ये कॉन्फ्रेंस भी फ्रांस में हुआ। विभिन्न देशों के प्रतिनिधि जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया और उन्होंने मिलकर डिसाइड किया भैया अब जो system बनने वाला है उसका नाम है इंटरनेशनल system. तो यार यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको क्या system है वो, इंटरनेशनल system. और यहाँ से नींव रखी गई बच्चों एक system की, जिसको कि आज हम लोग कहते हैं SI system. तो बहुत ही क्लोज रिलेशन है ये SI system और MK system में। काफी कुछ कह सकते हैं आप, फ्रेंच इन्फ्लुएंस है, काफी कुछ फ्रेंच इन्फ्लुएंस है इस SI system में, MK system का, ठीक है। एक और चीज बहुत मजे की चीज है, तो अगर कोई पूछता है SI system हम लोग बोलते क्या है इसको, अंग्रेजी में तो कहते हैं इसको इंटरनेशनल system, system इंटरनेशनल नहीं कहते बच्चों, इंटरनेशनल system. तो आपके दिमाग में एक प्रश्न आ सकता है यार इंटरनेशनल system लिखा गया है तो इसको IS कहना चाहिए, इसको हम IS ना बोल के हम क्या बोल रहे हैं, SI बोल रहे हैं, क्यों? कोई उत्तर है? बिल्कुल उत्तर है। तो बेटा यहां पे देखिए जो दूसरा पॉइंट है क्या लिखा है उसमें, उसमें लिखा है ये फ्रेंच में है ना, system इंटरनेशनल्स डी यूनाइट्स। मेरी फ्रेंच, मुझे फ्रेंच नहीं आती, जो मुझसे पढ़ते बन रहा है मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। तो यहाँ पे system पहले आया, इंटरनेशनल बाद में आया, इसीलिए यहाँ से उसका नाम पड़ा SI। बहुत ही साधारण, ठीक है। तो यहाँ से 71 बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ष है, जितने भी physical quantities आज आप देख रहे हैं, 71 बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ष है। उससे हुआ यह है एक सॉर्ट ऑफ कंसिस्टेंसी आ गई पूरी दुनिया में Physics के विषय में या फिर ट्रेडिंग के विषय में, और एक ही चीज़ फॉलो होने लगी। सबका फायदा है उसमें, व्यापार करना आसान हो गया, चीज़ों को एक जगह से मेजर करके दूसरे जगह भेजना आसान हो गया। कहने का मतलब ये क्वांटिफिकेशन जो है, माप जो है, असल मायनों में उसकी नींव रखी गई सन 1971 में कि काफ़ी सारा सामान एक्सपोर्ट होना है, और कई कंट्रीज तो ऐसी हैं जो एक्सपोर्ट पर ही निर्भर हैं, एक्सपोर्ट पर ही निर्भर हैं। जैसे बांग्लादेश है, टेक्सटाइल में बांग्लादेश बहुत ज़्यादा आगे है, बहुत ज़्यादा आगे। चाइना जो है वो एक्सपोर्ट्स में, खासकर इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के, एप्पल का डिज़ाइन तो बना होगा यूएस में, लेकिन उसका प्रोडक्ट जो है वो बनेगा चाइना में, मेड इन चाइना ही रहेगा। आप एप्पल के प्रोडक्ट्स निकाल के देख लीजिए, ठीक है। तो इन सब का जो एक्सपोर्टर्स कंट्री रहती हैं, कहीं ना कहीं उसका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है। एनीवे, अब ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। तो ये सब थी बात मेजरमेंट्स की। FPS हो गया, गोरो का system, British system, foot pound second, CGS हो गया, फ्रांसीसियों का system आप कह सकते हैं, और MKS भी, ठीक। इन सब को दरकिनार कर दिया गया और एक नए system को एक्सेप्ट कर लिया गया, SI system. कब? इस कॉन्फ्रेंस के बाद। तो चलिए आज के सेशन का आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण आर्टिकल, उस पर चर्चा करते हैं, fundamental physical quantities. चलिए देखते हैं, इनको बेस quantities भी कहा जाता है। तो यार ये सबको मिटाया जाए, अगर आपने नोट नहीं किया है तो बच्चों क्या कर रहे हो, नोट कर लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सब, ठीक है। fundamental quantities एक एक करके आपके सामने प्रस्तुत होगा वहां पे, बिल्कुल चिंतित ना हो, Physics को एंजॉय करें। हालांकि यहाँ पे अभी तक कोई Physics स्टार्ट भी नहीं हुआ है, मैंने तो अभी तक एक भी physical फिनोमेना आपको समझाया नहीं। जो Physics की असल शुरुआत होगी चैप्टर नंबर 3 से, जहां पे हम लोग मोशन इन वन डायमेंशन या फिर motion in a straight line, आपका जो NCERT का पुस्तक है उसमें इस चैप्टर को टाइटल दिया गया है motion in a straight line. सब पढ़ेंगे, न्यूमेरिकल्स भी देखेंगे, थ्योरी भी अच्छे से समझेंगे, डेरिवेशंस भी समझेंगे, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम्स भी हम लोग बनाएंगे, सब कुछ कवर करेंगे बिल्कुल सही क्रम में, और Physics को बिल्कुल एकदम सिंप्लीफाई कर देंगे। बहुत आसान लगने लगेगा आपको Physics, आपको लिटरली प्यार हो जाएगा उससे, ठीक है। तो fundamental quantities कौन से हैं? तो बेटा यहाँ पे दो कैटेगरीज बनाई गई हैं, या शुरुआत में जब कॉन्फ्रेंस हुआ था ना, उसके बाद 7 fundamental quantities में की बात की गई थी। बात क्या, उनको एस्टैब्लिश कर दिया गया था। वो कौन कौन से हैं? मास, केजी बोलेंगे आप, उसके बाद है लेंथ, मीटर, सिर्फ एम लिखेंगे, METER नहीं लिखेंगे, सिर्फ आप अगर एम लिख देते हैं बाय डिफॉल्ट ये एक स्टैंडर्ड है, एम मतलब मीटर और कुछ नहीं, एम का मतलब सिर्फ मीटर है। तीसरा समय, टाइम, सिर्फ SEC करके नहीं लिखना है। मुझे पता है आप लोग 9वीं 10वीं में हो सकता है आप लोगों ने सेकंड्स को SEC करके लिख दिया, किसी ने SE करके लिख दिया, नहीं, आप सिर्फ S लिखेंगे, मतलब उसका क्या है, सेकंड्स। उसके बाद है करंट, करंट के लिए बच्चों आप लोग कैपिटल A का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, यही स्टैंडर्ड है, इसी को फॉलो करना है आपको, ठीक, इसको आप प्रश्न नहीं कर सकते।
टेम्परेचर, तो टेम्परेचर की जो इकाई होती है वो होती है केल्विन। आपने डिग्री सेल्सियस भी सुना होगा, लेकिन आप आज से आप याद रखिए कि केल्विन भी होती है। और इसकी तो अलग ही कहानी है। जब मैं आपको थर्मोडायनामिक्स पढ़ाऊंगा ना, तो वहां पे एक ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर का कॉन्सेप्ट आता है, तो उस ट्रिपल पॉइंट के कॉन्सेप्ट से निकल के आता है केल्विन का कॉन्सेप्ट, और वहां से केल्विन और डिग्री सेल्सियस के बीच में एक संबंध स्थापित होता है। सब चीजों पर चर्चा करेंगे, ठीक है। तो कई सारी चीजें जो ऐसी हैं, इलेक्ट्रिक करंट हो गया, 12वीं कक्षा में ज़्यादा अच्छे तरीके से समझेंगे कि करंट असल में होता क्या है। चार्जेस जब फ्लो करते हैं ना, चार्जेस के फ्लो करने की दर को ही करंट कहा जाता है, ठीक है। इन सारी बातों पे चर्चा करेंगे। अभी आप एक बेसिक लेवल पे इतना याद रख सकते हैं कि 7 fundamental Units कौन कौन से होते हैं। तो छठवां नंबर पे है ल्यूमिनस इंटेंसिटी, प्रकाश की तीव्रता। और आखिरी में भाई केमिस्ट्री में मेरे ख्याल में 11वीं कक्षा अगर स्टार्ट हो गई है तो मोल कॉन्सेप्ट भी हल्का फुल्का आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं भी याद है तो कोई समस्या नहीं है, आप इतना याद रखिए quantity ऑफ मैटर, उसकी संख्या को ही मोल कहा जाता है। MOLE नहीं लिखना है बच्चों, सिर्फ MOL लिखना है, उतने में छोड़ देना है, उससे आगे नहीं बढ़ना है, ठीक है। तो ये 7 fundamental quantities हैं, इनके कुछ कुछ डेफिनेशंस भी हैं, आप चाहें तो अपने पुस्तक से उसको पढ़ सकते हो, लेकिन उसमें कई सारी संख्याएं ऐसी हैं जो आपको याद करने में बहुत समस्या होगी। और अगर आप NCERT की पुस्तक देखेंगे तो उसमें एक फुट नोट लिखा हुआ है, फुट नोट बना हुआ है, आपको उन डेफिनेशन को बस एक बार पढ़ लेना है for the sake of understanding as to what they really are, लेकिन उनको आपको याद नहीं करना है और ना ही आपको उसे परीक्षा में लिखना है, मतलब आपको पूछा भी नहीं जाएगा परीक्षा में। साफ साफ क्लियर कट फुट नोट लिखा हुआ है, आप चाहें तो यहाँ पे जाके उसको पढ़ सकते हैं। मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये सारी की सारी डेफिनेशंस हैं, ये सारी डेफिनेशंस हैं, आप एक बार बिल्कुल पढ़िए। अब जैसे लेंथ का measurement है, ठीक है, तो लेंथ को किस प्रकार से डिफाइन किया गया है, अगर आप मैं आपको पढ़ूं तो आप चकित रह जाएंगे। पढ़ के बताएं, पढ़ के बताते हैं। तो लेंथ के बारे में लिखा गया है, देखिए लेंथ का यूनिट तो होता है मीटर, उसके बारे में लिखा गया है metre is the length of the path travelled by light in vacuum, in vacuum जरूरी है भाई, during a time interval of, अब ये टाइम इंटरवल कितना है जरा देखिए, बड़ी खतरनाक संख्या है ये, एक फ्रैक्शन है, 1 डिवाइडेड बाय 299792458। अरे बाप रे, जरा लिख के दिखाता हूं मैं आपको, 1 डिवाइडेड बाय 299492, और क्या है यार मुझे भी याद नहीं है, 492 नहीं है, 792 है, और 458, 458, इतने सेकंड, ये एक सेकंड का इतना हिस्सा, सोच लीजिए ये कितना छोटा सा फ्रैक्शन है सेकंड का। इतने सेकंड में तय की गई दूरी को ही हम लोग कहते हैं 1 metre. The distance travelled by the light in this much second, distance travelled by the light in this much second is nothing but 1 metre. तो आप सोचेंगे कि यार इतना सेकंड कहाँ से मेजर कर लेंगे, तो यार हमारे पास है एटॉमिक क्लॉक्स। मेरे ख्याल में अगर मैं गलत नहीं हूँ, आप एक बार ज़रा गूगल करके पता करिएगा, हमारे देश में 4 एटॉमिक क्लॉक्स हैं।
नेशनल physical लेबोरेटरी है न्यू दिल्ली में, वहाँ पे हमारे पास एटॉमिक क्लॉक्स हैं और एटॉमिक क्लॉक्स जो है टाइम मेजर करते हैं, बहुत ही हाईली एक्यूरेट है। तो हाईली भी सही एडजेक्टिव नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है, ठीक है, और बहुत ज़्यादा उनका प्रिसिशन है। अगर आप अपने घड़ी को सेट कर लेते हैं, हो सकता है एक साल बाद वो 5 मिनट आगे हो जाए, आगे तो नहीं होगा, पीछे ही होगा, पीछे हो जाए। क्यों होता है? क्योंकि हमारी घड़ियाँ जो हैं वो उतनी एक्यूरेट नहीं रहती। उसके अंदर जो रहता है वो रहता है क्वार्ट्स। अगर वो डिजिटल वॉच नहीं है तो क्या रहता है उसमें? क्वार्ट्स रहता है, ठीक है। तो वो जो क्वार्ट्स है वही रिस्पॉन्सिबल रहता है टिक टॉक के लिए, टिक टॉक टिक टॉक करता है ना घड़ी। और जो एटॉमिक क्लॉक्स रहते हैं तो भाई वो तो काफ़ी खर्चीले रहते हैं, उसमें रहता है caesium, caesium, CESIUM, caesium के और भी आइसोटोप्स होते हैं। सीजियम का एक आइसोटोप होता है 133 नंबर का, ये यूज होता है एटॉमिक क्लॉक में, ठीक है। ये जो रिजल्ट्स देता है बहुत ही शानदार रिजल्ट्स रहते हैं। तो सीजियम के जो एटॉमिक क्लॉक्स रहते हैं ना, इनका जो साल भर में इन पे जो एरर आता है वो बहुत ही कम है, बहुत बहुत मतलब बहुत ही कम, ठीक है। तो उसको अगर आप हमारे घड़ी से कंपेयर करेंगे तो उसका कोई तुलना ही नहीं है, ये तो बहुत आगे है, बहुत आगे है, ठीक। वर्ल्ड में टाइम के स्टैंडर्ड्स को मेजर करने के लिए एटॉमिक क्लॉक्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो आप सोच लीजिए कितना हाई आपको प्रिसिशन मिलेगा, कितना हाई प्रिसिशन मिलेगा या फिर कितना हाई एक्यूरेसी मिलेगा, दोनों चीज़ें हैं इसमें, ठीक। तो आपको इन डेफिनेशंस को एक बार पढ़ लेना है और उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल चिंतित मत हो, ठीक है। क्योंकि इसमें कई सारी चीज़ें ऐसी आएंगी, आपको तो पता नहीं इसको measurement कैसे हुई है, तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन इसमें भी अंदर जाएंगे तो आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर इसका डेफिनेशन मैं आपको पढ़ के दिखाऊं तो आप चकित हो जाएंगे। टाइम को किस प्रकार से डिफाइन किया गया है, मैंने भी इसको याद नहीं किया है, मुझे भी नहीं रखना है याद। The second is the duration of, अब जरा संख्या सुनिए, 9192631770 periods और the radiation corresponding to the transition between two hyperfine levels of the ground state of the caesium 133 atom. ऐसा ना हो लोग चले जाएं ये डेफिनेशन पढ़ते हुए। <laughs> तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, इतना लंबा डेफिनेशन आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। इसमें बहुत सारी संख्याएं और कई सारी physical quantities के बारे में यहाँ पे चर्चा हुई है। एक तो रेडिएशन खुद है, ट्रांजिशन खुद है, और एटम्स के हाइपरफाइन लेवल्स क्या होते हैं ये तो अभी जितनी आपने Physics पढ़ी है उसमें आपको कोई भी अंदाज़ा नहीं होगा। तो बच्चों इसका बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो ये थे 7 physical quantities, base quantities, fundamental quantities, कुछ भी कह लीजिए। ये है मूल quantities जिनको कि अलग अलग प्रकार से कंबाइन करके हम लोग physical quantities बनाते हैं। जैसा कि जो पहला quantity है वो है मास।
ठीक, तो मास और वॉल्यूम को कंबाइन करके हम बनाते हैं डेंसिटी। तो बच्चों देखिए, डेंसिटी बराबर होता है मास अपॉन वॉल्यूम। मास किस में होता है? वो होता है केजी में, और वॉल्यूम किस में होता है? वो होता है मीटर क्यूब में। तो वॉल्यूम जो है वो भी अपने आप में एक प्रकार का डिराइव्ड यूनिट है। बच्चों हमेशा याद रखें, अगर आपसे कोई पूछता है कि दुनिया में कितने Units हैं, कितने physical quantities हैं, तो आप सीधा उत्तर दे दीजिए भाई इसका कोई संख्या नहीं है। physical quantities की संख्या जो है निरंतर बढ़ती जा रही है। जैसे जैसे रिसर्च आगे बढ़ रहा है, जैसे जैसे विज्ञान आगे जा रहा है, physical quantities की संख्याएं भी बढ़ती जा रही हैं। ठीक है, बस उनको बेस quantities जो है उनको अलग अलग प्रकार से कंबाइन करके हम लोग physical quantities बना रहे हैं या फिर स्थापित कर रहे हैं। ओके, तो ये डिराइव्ड यूनिट, fundamental Units को कंबाइन करके जो यूनिट बनता है, fundamental Units को मिक्स करके जो यूनिट बनता है, उसको हम क्या कहेंगे? डिराइव्ड यूनिट। ठीक है, अच्छा, दो सप्लीमेंट्री Units भी बाद में डिसाइड हुए, एक है प्लेन एंगल और दूसरा है सॉलिड एंगल। प्लेन एंगल का यूनिट जो है वो है रेडियंस और सॉलिड एंगल का जो यूनिट है वो है स्टेरेडियन। दोनों पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं। हालांकि आप गणित में, त्रिकोणमिति में या फिर ट्रिग्नोमेट्री में इन सारी बातों को आपके मैथ्स टीचर भी आपको पढ़ाएंगे। हल्का सा मैं हिंट कर देता हूँ, थोड़ा सा टच कर देता हूँ कॉन्सेप्ट पे कि भाई रेडियन क्या होता है और स्टेरेडियन क्या होता है, इसको जरा समझने का प्रयास करें बच्चों आप। चलिए रेडियंस, ओके देखिए, तो रेडियंस को समझने के लिए बच्चों हम लोग क्या बनाएंगे, यहाँ पे एक आर्क बनाएंगे। ये बनाया मैंने आर्क, ठीक है, और आर्क यहाँ पे जो एंगल सबटेंड कर रहा है बच्चों उसको आप कह लीजिए थीटा, और ये जो आर्क है लीजिए एस, आर्क का जाहिर सी बात है कोई ना कोई रेडियस होगा, उसको हम कह लेते हैं आर। ठीक, अब इस पे रेडियंस का कॉन्सेप्ट क्या है, एंगल का जो measurement है उसके लिए एक हमारे पास फॉर्मूला है, theta is nothing but arc over radius. तो अगर आप जरा ध्यान से देखें, आर्क जो है वो है एस, रेडियस जो है वो है आर। इस प्रकार से एक एंगल को डिफाइन किया गया है। ठीक, तो ये जो भी संख्या आएगी उसका यूनिट बाय डिफॉल्ट, तो देखिए यहां पे तो लंबाई बटे लंबाई है, लेकिन हम लोग यहां पे जो भी यूनिट आएगा उसको हम लोग किससे बोलेंगे, किससे शो करेंगे, यहां पे जो भी संख्या आएगा उसको हम लोग किससे डिफाइन करेंगे, रेडियन से डिफाइन करेंगे। एक और खास बात है इसमें, ये जो रेडियंस है ना, ये प्रैक्टिकल यूनिट है बच्चों। अब आप लोग सोच रहे हैं कि यार सर क्या बोल रहे हैं, प्रैक्टिकल यूनिट क्या होता है, हम तो सुने थ्योरी होता है और प्रैक्टिकल होता है, तो ये प्रैक्टिकल क्या बात है? प्रैक्टिकल यूनिट इसलिए मैं इसको कह रहा हूं क्योंकि ये CGS के साथ भी घुल मिल जाता है, ये FPS के साथ भी घुल मिल जाता है, ये SI के साथ भी घुल मिल जाता है। कुछ इस प्रकार का system है।
ठीक है, सबके साथ। बहुत अच्छा व्यक्ति है ये, ऐसा मान लीजिए आप, सबके साथ मिक्सअप हो जाता है, ठीक है, बहुत ही प्यारा बच्चा है। तो ये तो रेडियंस था। अच्छा, आपने सुना भी होगा एंगल में कई बार हम लोग साइन पाई बाई 2 को 1 लिखते हैं, तो पाई बाई 2 को मतलब हम 90 डिग्री मान रहे हैं, साइन पाई को भी कुछ लिख सकते हैं, वैसे साइन 2 पाई भी हम लोग लिख सकते हैं। तो ये क्या है, ये सारे रेडियंस में है एंगल। अब इन पर थोड़ा सा मैं और प्रकाश डालता हूं बच्चों। यहाँ पे आप देखिए, प्रैक्टिकल यूनिट तो है, ठीक है, रेडियंस। अगर मैं यहाँ पे एक सर्कल बनाऊं तो देखिए यहाँ पे एंगल कितना बन रहा है, थीटा कुछ एंगल बन रहा होगा, कुछ डिग्री में भी बन रहा होगा, जाहिर सी बात है। अगर मैं बच्चों यहाँ पे एक सर्कल बना लेता हूँ तो सर्कल पे, केंद्र पे सर्कल का रेडियस आप मान लीजिए कितना मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए यार आप, मैं कहाँ रोक रहा हूँ आपको, वैसे मैंने इसको मान लिया है आर। सर्कल का रेडियस कितना है, आर। तो बच्चों देखिए अगर इसका रेडियस are है तो ये जो छोटा सा आर्क है, इस आर्क को ही मैंने एक्सटेंड करके क्या बना दिया है, इस आर्क को ही मैंने एक्सटेंड करके एक सर्कल बना दिया है। तो जाहिर सी बात है बीच में जो एंगल वो सबटेंड करेगा, यहाँ पे जो एंगल वो सबटेंड करेगा, ये एंगल होगा कितना, 360 डिग्री के बराबर। तो अगर ये छोटा सा एंगल थीटा था, ये किसके लिए था, एस के लिए था, ठीक है, इस लंबाई के लिए था। तो 360 डिग्री कितने लंबाई के लिए है, अगर इसका रेडियस are है तो ये तार की लंबाई कितनी है, ये होगा 2 पाई आर के बराबर, ठीक, 2 पाई आर मैं पहले लिखता हूं। तो बच्चों यहां पे जो रेडियन का कॉन्सेप्ट आता है ना, इस कॉन्सेप्ट में हम लोग इस्तेमाल करते हैं यूनिट सर्कल। अब ये यूनिट सर्कल आप सोच रहे होंगे कि सर क्या बोले जा रहे हैं, तो बच्चों यूनिट सर्कल जो होता है एक ऐसा सर्कल रहता है जिसकी त्रिज्या या रेडियस कितने के बराबर रहती है, 1 के बराबर रहती है। अब इकाई कुछ भी लगा लीजिए आप, मीटर सेंटीमीटर कुछ भी लगा लीजिए, एक यूनिट सर्कल। तो यहां से इतना समझ में आ गया कि 360 डिग्री जो है वो बराबर है 2 पाई रेडियंस के। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि भाई पाई रेडियंस कितने के बराबर है, तो आप बोल सकते हैं रेडियंस को, वैसे आपको RAD लिखने की जरूरत नहीं है, जैसे यहाँ पे डिग्री के लिए छोटा सा गोला लगाते हैं हम लोग, वैसे रेडियंस के लिए आप यहाँ पे C लगा लीजिए, 360/2 कर लीजिए, ये कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है जहां तक प्लेन एंगल्स का विषय है। कुछ और भी कन्वर्जन्स हैं, मेरे ख्याल में मुझे आपको उसको बताना चाहिए। तो देखिए बच्चों, पाई रेडियंस कितना, 180 डिग्री। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई डिग्री, एक डिग्री में कितने रेडियंस है, क्या आप उसको कैलकुलेट कर सकते हैं? बस थोड़ी सी गणित लगानी है आपको, थोड़ा सा डिवीजन करना है। डिवीजन मुझे नफरत है डिवीजन से, ठीक है। तो अगर 180 डिग्री में पाई रेडियंस है तो 1 डिग्री में कितने रेडियंस होंगे, यहाँ पे मैं आपको लिख के बताता हूँ, जरा कैलकुलेट कर लेते हैं 1 डिग्री में कितने रेडियंस होंगे, ठीक है। ये कैलकुलेटर है मेरे पास, अभी तो यूज कर सकते हैं यार। तो यहाँ पे 1 है तो 180 नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा 1, और वो 1 कितने रेडियंस के बराबर है मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ। तो मतलब ये बराबर होगा पाई डिवाइडेड बाय 180। तो ये पाई डिवाइडेड बाय 180 आ रहा है। देखो बच्चों, पता नहीं कैमरा में ये दिखाई देगा कि नहीं, और कैमरा चल रहा है कि नहीं भाई, ज़रा मैं देखूं, कई बार चलते चलते कैमरा बंद हो जाता है। ठीक है, पाई डिवाइडेड बाय 180, तो ये आ रहा है 0.1745, 0.01745। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लोग लिख सकते हैं 1.745 into 10 to the power -2। ठीक है, 10 टू the power -2। क्या इसकी इकाई क्या लिखेंगे आप यहाँ पे? RAD, या फिर ऐसा करके ऊपर पावर में C लगा दीजिए, रहने दीजिए, अभी फिलहाल इसको रेडियन ही लिखते हैं। तो बच्चों इसमें एक और बहुत बढ़िया बात है, ज़रा मैं अगले स्लाइड पे जाऊं तो अच्छा थोड़ा यहाँ पे स्पेस खाली कर लेते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ बहुत ही मज़े की चीज़ बताते हैं आपको। देखिए मान लीजिए ये 90 डिग्री का एक मैं एंगल लेता हूँ, क्वार्टर सर्कल है, तो इसके अगर आप 90 हिस्से करेंगे तो हर हिस्सा जो है ऐसे करके 90 हिस्से अगर करेंगे, मैं अभी नहीं कर पाऊंगा, असंभव है। हर हिस्सा कितने को शो करता है? 1 डिग्री को शो करता है, मानते हैं आप बात को? ठीक है। अब यहां पे आप जानते होंगे एंगल का जब भी measurement होता है बच्चों, तो ये होता है डिग्री, मिनट और सेकंड्स में। बहुत सही, सब जानते हैं हम सब, ठीक है, डिग्री, मिनट्स और सेकंड्स। अच्छा, तो आप मिनट को बिल्कुल समय से, मिनट और सेकंड को बिल्कुल समय से कंपेयर मत करिए, ये मान के चलिए यहाँ पे ये भी एंगल्स हैं। तो अगर आप सिर्फ इस 1 डिग्री में जूम करें, सिर्फ इतने 1 डिग्री में अगर मैं जूम करता हूँ, इसको जूम करके बनाता हूँ मैं यहाँ पे, तो इसके अगर मैं और 60 हिस्से कर दूं, इसके और 60 हिस्से कर दूं, तो बच्चों हर यूनिट जो है, हर हिस्सा जो है वो किसको शो करेगा? 1 मिनट को शो करेगा। तो यहाँ पे जो यूनिट चल रही है वो है डिग्री, यहाँ पे जो यूनिट चल रहा है वो है मिनट। और अगर मैं सिर्फ इस 1 मिनट में फिर से फोकस करूं और इसको अलग से बड़ा करके बनाऊं 1 मिनट को, तो यहाँ पे अगर फिर से मैं इसके 60 हिस्से कर दूं तो हर हिस्सा जो है बच्चों वो जितने एंगल को शो करेगा उसको हम लोग कहेंगे सेकंड्स। तो ये जो है फिलोसफी यूज होती है डिग्री, मिनट्स और सेकंड्स की। याद रखिए, 1 डिग्री को 60 हिस्सों में काट दिए, हर हिस्सा शो करेगा 1 मिनट को, 1 मिनट भी 1/60वां डिग्री है, ऐसा कह सकते हैं आप। और ये 1 मिनट के छोटे से हिस्से को हम लोगों ने जूम करके यहाँ पे बनाया, उसके 60 हिस्से किए, तो हर हिस्सा जो है शो करेगा 1 सेकंड को, वो भी एक कह सकते हैं आप डिग्री का ही एक छोटा सा फ्रैक्शन है। ये सारी थी बात प्लेन एंगल्स की, ठीक है। अच्छा, ये मैं आपको बता रहा था ना, अगर 1 डिग्री इतना होता है तो यार 1 मिनट कितने के बराबर होगा? तो 1 डिग्री मतलब होता है बच्चों 60 मिनट। तो 60 को आप नीचे लेके जाइए, यहाँ पे क्या बचा? कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब क्या होता है 1, 1। इस संख्या जो आई है उसको आप डिवाइड कर दीजिए आप 60 से, तो आपको जो वैल्यू मिल जाएगा ये 2.90 इंटू 10 रेज टू कुछ power -4 मिल रहा है, ये जो चीज़ मिल रहा है हमको। तो इसको ही मैं लिख लेता हूँ 2.908 into 10 to the power -4 radians. और बच्चों हम जानते हैं एक मिनट में 60 सेकंड भी होते हैं, तो फिर 60 को यहाँ पे नीचे लेके जाइए तो आपको मिल जाएगा एक सेकंड बराबर कितना होता है। तो ये बच्चों ये जो वैल्यू हो गई ये निकल के आएगी, बटे 60 कर देते हैं फिर से 4.84, 4.848 है तो 4.85 मान लीजिए into 10 raise to power -6, ये भी रेडियंस। तो ये बेसिक कन्वर्जन है, आप इसको कॉपी में बिल्कुल नोट कर लीजिए क्योंकि अगले सेशन में मैं आपको लेंथ measurement सिखाने वाला हूँ और लेंथ measurement में हम लोग देखेंगे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड्स दोनों। इनडायरेक्ट मेथड्स में आपको सिखाऊंगा मैं पैरेलैक्स मेथड, जिसमें कि बड़े बड़े डिस्टेंसेस, एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंसेस जो होते हैं वो हम लोग पता लगाते हैं सिंपल गणित के जरिए, ठीक है। और कुछ यंत्रों का उपयोग होता है, ऑब्जर्वेटरीज आपने सुना होगा, ये कभी ना कभी नेट जियो तो देखते ही होगे यार, हल्का फुल्का। ऑब्जर्वेटरीज होती हैं जो कि कंटिन्यूसली मॉनिटर करती रहती हैं स्पेस में स्टार्स, प्लैनेट्स की लोकेशन को, ठीक है। कुछ वैसा कॉन्सेप्ट है, उस पर चर्चा करेंगे और कहीं ना कहीं आपको ये जो कन्वर्जन्स हैं वो काम आने वाले हैं, ठीक। अब ये तो था प्लेन एंगल, अब हम लोग बात करेंगे एंगल जो 3D में होता है, वो होता है सॉलिड एंगल। उसको measurement करने के लिए हम लोग बोलते हैं स्टेरेडियन, STERADIAN। तो अगर आपने यहां तक अभी तक नोट नहीं किया है तो भाई इसको नोट कर लीजिए क्योंकि अब हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। स्टेरेडियन क्या होता है इस पे जरा हल्की सी चर्चा करते हैं। अरे यार इसको मिटाना पड़ेगा, मिटा लेते हैं। देखिए स्टेरेडियन क्या होता है, तो बच्चों यहाँ पे आपको अजम्पशन करना है, यहाँ पे अज्यूम करना है एक स्फीयर है आपके सामने, गोला, ठीक है। गोला क्या होता है, एक स्फीयर होता है, ठीक। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे एक स्फीयर बनाते हैं, अरे कोशिश करते हैं। वो स्फीयर को कहीं से भी देखो आप बच्चों, वो तो दिखाई देगा एक सर्कल। सर्कल एक प्लेन ऑब्जेक्ट है, स्फीयर एक थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है, ठीक है, याद रखिएगा दोनों के बीच में अंतर। अब इस स्फीयर का जो रेडियस है बच्चों, आप मान लीजिए इसका रेडियस है r, और इस स्फीयर में एक छोटा सा पैच है, छोटा सा हिस्सा मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, थोड़ा ज़्यादा सम्मान दे देते हैं इसको और यहाँ पे बढ़िया से इसको हाईलाइट कर लेते हैं, छोटा सा पैच। जाहिर सी बात है ये जो पैच है ये यहाँ केंद्र में जोड़ने पर यहाँ पे कुछ ना कुछ एक एंगल जरूर बनेगा, ठीक है। और इसी एंगल को बच्चों, इसी एंगल को हम कहते हैं सॉलिड एंगल। तो इस पर बहुत डिटेल्ड चर्चा होने वाली है सॉलिड एंगल पर आपके 12वीं कक्षा में, ट्वेल्थ में। जब आपको मैं गॉस लॉ पढ़ाऊंगा तब आप लोग देखेंगे कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है। गॉस लॉ में देखेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में एक पोर्शन आता है जहां पर कि अलग अलग प्रकार के ऑब्जेक्ट्स रहते हैं, उनके इर्द गिर्द हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी या उसकी तीव्रता को पता लगाते हैं। तो बड़ा ही आसान तरीका है, गॉस लॉ लगा के आप कहीं पर भी आप बिंदु अंकित करेंगे तो वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड का हम पता लगा सकते हैं। ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अच्छा, खैर वो तो बात की बात है, मुझे यहाँ पे आपको समझाना है कि भाई सॉलिड एंगल क्या होता है, ठीक है। अब देखिए ये पूरा थ्री डिमेंशनल है, मतलब ऐसा इधर भी हो सकता है, ये जो कोन है ऐसा करके यहाँ पे भी हो सकता है, ऐसा करके यहाँ पे भी हो सकता है, कहीं पे भी जा सकता है, ठीक। जरा आप सोचें, अगर मैं स्फीयर के विषय में बात करता हूं तो स्फीयर का जो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है ना, ये कितना होता है, सोच के देखिए। आपने मेंसुरेशन में ये सारी चीजों को पढ़ रखा है। स्फीयर का जो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है बच्चों, वो होता है पाई, पाई नहीं लिख देते हैं इसको, सरफेस एरिया कितना होता है, 4 पाई are square. ये मैं क्यों बता रहा हूं, थोड़ी देर पे इस पे आते हैं। आप इतना याद रखें, स्फीयर का जो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है वो होता है 4 पाई are square. तो क्या जरूरत आन पड़ी, अब इसको डिफाइन कर लेते हैं। तो देखिए स्टेरेडियन को डिफाइन करने के लिए बच्चों यहाँ पे एक फॉर्मूला का हम लोग यूज करेंगे। जैसे हम लोगों ने यूज किया थीटा बराबर आर्क अपॉन रेडियस, प्लेन था, यहाँ पे सॉलिड है, यहाँ पे हम यूज करेंगे स्टेरेडियन। लिखता हूं मैं यहाँ पे स्टेरेडियन, स्टेरेडियन तो नहीं लिखना चाहिए, वो तो खैर एक यूनिट है, इसको लिखते हैं सीधा सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल जो होगा, वहां पे प्लेन एंगल था थीटा, यहाँ पे जो सॉलिड एंगल होगा वो किसका डिवीजन रहेगा, वो रहेगा area divided by radius and its square. तो बच्चों यहाँ पे देखिए, अगर आप पूरे स्फीयर का आकलन करते हैं तो पूरा जो पूरा स्फीयर है उसका सरफेस एरिया कितना होगा, वो होगा 4 पाई are square के बराबर, ठीक है। अगर आप यहाँ पे वैल्यूज को प्लग इन करेंगे तो आप समझ पाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ये होगा 4 पाई are square, ये डिवाइड हो जाएगा आर स्क्वायर से, कहने का मतलब ये दोनों के दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो सॉलिड एंगल कितने के लिए आ जाएगा, 4 पाई आ जाएगा। तो सॉलिड एंगल, अगर मैं फुल स्फीयर की बात करता हूं, फुल स्फीयर की बात करता हूँ तो ये बराबर होता है 4 पाई के। अगर आप सॉलिड एंगल निकालना चाहते हैं एक हेमीस्फीयर के लिए, आधे स्फीयर के लिए, आधे गोले के लिए, तो ये भी आधा हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा 2 पाई। ठीक है, तो काफ़ी सारी चीज़ें कवर हो गई यार आज के सेशन में। आपको समझ में आ गया physical quantities क्या होते हैं। भाई वो quantities जिनके ज़रिए हम अपने इर्द गिर्द होने वाले physical फिनोमिनास को समझ सकते हैं और दूसरों को समझा सकते हैं। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट ऐसी quantities जिसको आप मेजर कर पाएँ उनको हम लोग क्या कहते हैं, physical quantities कहते हैं। physical quantities के बाद हमने सीखा कि measurement क्या होता है। तो measurement में दो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, एक तो है बच्चों न्यूमेरिकल वैल्यू और दूसरा है उसका यूनिट। तो न्यूमेरिकल वैल्यू ज़्यादा होगी तो यूनिट छोटा रहेगा एंड वाइस वर्सा। बहुत ही सरल तरीके से समराइज कर देते हैं, ठीक है। और आपने units of systems of measurement देखा, FPS देखा, आपने CGS देखा, आपने ऐसा ही system देखा जो आज फॉलो हो रहा है करंटली पूरे विश्व में। तो इन सारी बातों पे आज हम लोगों ने चर्चा किया और हम लोगों ने ये भी सीखा कि 7 fundamental Units क्या होते हैं, ठीक। और 2 सप्लीमेंट्री Units भी आपने देखे, एक प्लेन एंगल था और एक सॉलिड एंगल था। प्लेन एंगल का यूनिट था रेडियन और सॉलिड एंगल का यूनिट था स्टेरेडियन। तो काफ़ी सारी चर्चा हो गई, मेरे ख्याल में काफ़ी ज़्यादा समय हो गया, 10 बजने जा रहा है, खाना खाना है, ठीक है। तो बच्चों अगले वीडियो में हम बात करेंगे measurement ऑफ लेंथ की, जिसमें हम लोग डायरेक्ट मेथड्स भी पढ़ेंगे, जिसमें के ज़रिए मतलब मेरे ख्याल में आपने वर्नियर कैलिपर्स, एक सिंपल मीटर स्केल या फिर स्क्रू गेज, जो भी एक्सेसिबल ऑब्जेक्ट्स हैं इसका तो आप measurement कर सकते हैं, ये तो डायरेक्ट measurement है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण इसमें यह है कि इनडायरेक्ट मेथड्स क्या होते हैं, इनडायरेक्ट मेथड्स कौन कौन से हैं। इसमें भी काफ़ी सारे मेथड मैं आपको सिखाने वाला हूँ। पैरालैक्स मेथड है जिसके ज़रिए आप दूर में कोई सितारा है, मीडियम डिस्टेंस स्टार्स होते हैं, नियर बाय स्टार्स होते हैं, उनके डिस्टेंसेस आप कैलकुलेट कर सकते हैं पैरालैक्स मेथड के ज़रिए। या फिर अगर आपको मून का डायमीटर कैलकुलेट करना है, तो ये सारी चीज़ें जो है ना, जिनको कि आप बिना टच किए सिंपल कॉमन सेंस के ज़रिए और ऑब्जर्वेशंस के ज़रिए और थोड़ा सा मैथमेटिक्स, इन सब के ज़रिए आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ये सारे के सारे इनडायरेक्ट मेथड्स हैं, इन सब पे चर्चा होने वाली है, बिल्कुल निश्चिंत रहें, बस वीडियो को देखते रहिए। और अगर आपको नोटिफिकेशंस चाहिए, अगर आपको वीडियोस आगे देखने हैं, तो आपको वो सब्सक्राइब बटन जो है ना रेड वाला, उसको दबाना पड़ेगा, तभी आप नोटिफाइड रहेंगे। तो ये था यार आज चैनल का पहला वीडियो, तो बड़ी खुशी हो रही है यार आज पढ़ा के। तो चलिए अगले सेशन में मिलते हैं with measurement of length, both direct and indirect will be covered up, right. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और उम्मीद करता हूँ आपका दिन शुभ रहे। और एक रिक्वेस्ट, अपने माता पिता की सेवा करें, बस आगे बढ़ें, खूब पढ़ाई करें, ठीक है। तो चलिए, thank you.